प्रदेश की राजनीति में अब अक्सर युवा चेहरे जो हैं सबसे आगे नज़र आ रहे हैं। चाहे हम किसी भी पार्टी की बात करें, युवाओं को मौका दिया जा रहा है। और अब ऐसे में पूर्व खेल मंत्री हरियाणा सुखबीर कटारिया के जो बेटे हैं वो भी युवा कांग्रेस जिला अध्यक्ष के तौर पर चुने गए हैं। एक चुनाव प्रक्रिया कांग्रेस पार्टी के अंदर प्रदेश कार्यकारिणी के दौरान हुई, जिसके अंदर इस पूरे चुनाव प्रक्रिया के अंदर हर जिले के युवा अध्यक्षों को, जिला अध्यक्षों को चुना गया। और ऐसे में एक चेहरा गुरुग्राम का भी है, जिनसे हम बात करने की कोशिश करते हैं कि आखिर किस तरीके से चुनाव प्रक्रिया हुई और कहाँ प्रक्रिया हुई और अब किस तरीके की रणनीतियाँ इनकी रहेंगी। सर, स्वागत है आपका पंजाब केसरी टीवी पर।
पहले तो मैं मोहित भाई आपका बड़ा धन्यवाद दूंगा, जिस प्रकार और पूरे बादशाहपुर व गुड़गांव विधानसभा के जितने भी युवा साथी जिन्होंने इतना बढ़ चढ़ कर इस पूरे पर्व को मनाया है, जो एक महीने हमारा संगठन को जोड़ने बढ़ाने का काम था, जो इसको बखूबी आगे ले जाकर पार्टी को मजबूत बनाया है, मैं उन सभी साथियों का हाथ जोड़कर धन्यवाद करता हूं। और ख़ास तौर पर मैं धन्यवाद करता हूं हमारे कांग्रेस के शीर्ष नेतृत्व, लाखों दिलों की धड़कन श्री राहुल गांधी जी का, वह हमारे अजीज़, वह हरियाणा के लाडले और वह सबसे लोकप्रिय जननायक चौधरी दीपेंद्र हुड्डा जी का, जिनके मार्गदर्शन से मुझे ये मौका मिला कि मैं आगे आकर लोगों की सेवा कर सकूं, लोगों की को बता सकूं कि सरकार की जन विरोधी नीतियों के खिलाफ खड़ा हो सकूं। इस चलते हुए हमने ये प्रोसेस था जो पूरा एक महीने चला, जिसमें हमने गुड़गांव और बादशाहपुर के विधानसभा में जितने गांव, शहर सबको जोड़कर एक संगठन के अंदर लेकर आए। और मैं सभी पदाधिकारियों को भी आपके माध्यम से बधाई देता हूं कि उन्होंने बड़ा हर्षोल्लास से पर्व मनाया।
आपके पिता हरियाणा के खेल मंत्री रह चुके हैं कांग्रेस सरकार के अंदर, इस इलाके में, इस क्षेत्र में अच्छा खासा नाम है उनका, और अब जिम्मेदारी कांग्रेस पार्टी की तरफ से आपको भी सौंपी गई है इस ज़िले की जिला अध्यक्ष के तौर पर, युवा जिला अध्यक्ष के तौर पर। तो किस तरीके से इस क्षेत्र के लिए काम करने का जो है बीड़ा आपने उठाया है, किस तरीके से काम करेंगे और पार्टी ने क्या जिम्मेदारियां आपको दी हैं?
देखो मोहित जी, मैं आपको बताऊं, हम सब ने जितने भी हमारे पदाधिकारी हैं, हम सब मिलकर हमने सोचा था, पहले हमने रणनीति बना ली थी कि हम इस सरकार की जन विरोधी नीतियों के खिलाफ कैसे विरोध करेंगे। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊंगा कि युवाओं को प्रोत्साहन देंगे। हमने इसी महीने के एंड में हम वर्कशॉप और सेमिनार शुरू करेंगे, जिससे हम युवाओं को प्रोत्साहन देंगे कि राजनीति में आएँ।
और राजनीति में आएँ और लोगों को मदद करें कि भाई जिससे आप सबको अच्छी सुविधाएँ मिल सकें, पेट्रोल सस्ता मिल सके, डीजल सस्ता मिल सके, बेरोज़गारी ख़त्म हो हो सके। तो इसलिए हम बड़े बड़ी वर्कशॉप लगाएंगे, बड़े बड़े नेताओं को, युवाओं को बुलाएंगे जिनसे वन टू वन हम करा सकें, जिससे कि उनको पता चले कि आप राजनीति में रहेंगे तो आपको ये उसके फ़ायदे हैं। क्योंकि आजकल युवाएं, युवा सब डिजिटलाइजेशन की तरफ जा रहे हैं, युवा राजनीति में कम आना प्रेफर कर रहे हैं। तो मैं उनको मोटिवेट करना चाहूँगा। उसके लिए हम सबसे पहले शुरुआत करेंगे जितने भी हमारे गांव के, चाहे अभी हम डिसाइड करेंगे अपनी जो हमारी पहली मीटिंग होगी कि हम चकरपुर गांव से, वजीराबाद गांव से, क्योंकि स्कूलों की व्यवस्था, आप देखिए युवाओं को पढ़ने का मौका ही नहीं मिलेगा तो ये आगे कैसे बढ़ेंगे। आप देखिए हमारे गुड़गांव गांव में चार दीवारी भी आज तक नहीं बनी है स्कूल की। तो हम स्कूल की इंफ्रास्ट्रक्चर जो बुनियादी सुविधाएं हैं उनको बढ़ाने के लिए हम सबसे पहला हमारा टारगेट रहेगा।
कांग्रेस पार्टी के सर्वे सर्वा प्रियंका गांधी की बात करें या फिर दीपेंद्र हुड्डा की बात करें, जब वो किसान आंदोलन में यूपी जाते हैं तो उनके साथ धक्का मुक्की हो जाती है, ऐसा व्यवहार किया जाता है। और अब आप युवा के तौर पर आपने बीड़ा उठाया है, तो तैयार हैं आप ऐसी धक्का मुक्की के लिए?
बिल्कुल, हम तो शुरू से ही, जब मैं आपको बताना चाहूँगा भाई, मैं तो I was born and brought up in politics. मैं तो जब पैदा हुआ, जब मेरे पिताजी ने सबसे पहले ब्लॉक का चुनाव लड़ा, फिर गांव के सरपंच बने, पार्षद बने, एम विधायक बनाया, मंत्री बनाया, तो हम तो लोगों के बीच में रहे हमेशा। कोई ये नई चीज़ तो हो नहीं रही है, लोगों के लिए विरोध किया है, उनकी समस्याओं का समाधान कराने के लिए आगे मौका मिलेगा। जब जब लठ खाने का लठ भी खाएंगे, और जब ये होगा कि भाई सरकार की विरोध करना है तो आपको सबसे पहली पंक्ति में खड़े हुए हमारे सब नौजवान साथी दिखाई देंगे।
भाजपा सरकार अक्सर कांग्रेस के ऊपर वंशवाद का आरोप लगाती है कि वंशवाद को प्रेफर किया जाता है, तो ऐसे में अब आपके पिता मंत्री रहे हैं और अब आप जिलाध्यक्ष बने हैं, हालांकि अभी आपने कोई वैसा चुनाव नहीं जीता है, ऐसा चुनाव नहीं लड़े हैं, मगर पार्टी से जुड़े हैं, तो क्या कहना चाहेंगे इस बार?
देखो, मुझे गर्व है, मैं चौधरी सुखबीर कटारिया जी का पुत्र हूँ और उनके दिए हुए संस्कारों से ही आज मुझे इतनी भारी बहुमत मिली है। मैं कोई जिला अध्यक्ष ऊपर से किसी ने बड़े नेता के नाम दे प्रस्ताव करने से नहीं बना। मैं पूरे गुड़गांव और बादशाहपुर के युवाओं ने बीस हज़ार वोट डाली हैं, उन बीस हज़ार में से सिक्सटी परसेंट वोट हम लोगों को मिली है, तब मैं बना हूँ। तो उन्होंने मेरे पे कुछ सोच समझ कर देखा कि भाई मेहनत करेंगे, साथ जुड़ते हैं, क्योंकि हमारा एक सिस्टम है, हम लोगों के साथ टीम बना के हमने काम किया। हमने पहले भी, हम टीम दीपेंद्र हुड्डा जी के साथ जो जुड़े हुए हैं, राहुल गांधी की ब्रिगेड से काम कर रहे हैं, तो हम सब की एक टीम है, तो टीम गेम है ये सारा।
गुरुग्राम की राजनीति की अगर बात करें तो हर पार्टी से हर जगह पर युवा जो चेहरे हैं, पिछले विधानसभा चुनाव में भी सामने आए थे, कुछ निर्दलीय सामने आए थे, तो क्या मान क्या मान सकते हैं कि आप अपने आप का किससे कंपटीशन देखते हैं?
देखो, ये तो जब समय आएगा, जब चुनाव आएंगे तब उसका देखेंगे। बाकी आज के दिन तो हमें लगता नहीं कि कोई कंपटीशन है। कांग्रेस आप देखियो पूरे नए जोश, नई उम्मीद और नए जज्बे के साथ है, आप देखिए।
धन्यवाद। तो ये थे हमारे साथ सुखबीर कटारिया के बेटे, जिन्होंने एक युवा जिला अध्यक्ष के तौर पर जो है चुनाव जीता है पार्टी के भीतर रहकर, और अब इनको युवा जिला अध्यक्ष गुरुग्राम का बनाया गया है। बहुत सी रणनीतियाँ इन्होंने अपने दिमाग में तैयार की है और अपने साथियों के साथ उस बात को लेकर चर्चा भी कर रहे हैं कि किस तरीके से क्षेत्र के लिए, प्रदेश के लिए काम किया जाए। अब तो देखने वाला समय ही बता पाएगा कि जो जिस मानसिकता के साथ, जिस सोच के साथ, जिस दृढ़ निश्चय के साथ ये अब इस, इस गुरुग्राम क्षेत्र की राजनीति में उतरे हैं, तो क्या उन पर खरे उतरते हैं या फिर नहीं। गुरुग्राम से मोहित कुमार, पंजाब केसरी टीवी।